नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि लद्दाख में पिछले दो सालों से विवाद की स्थिति बनी हुई है और आए दिन पाकिस्तान भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा और एलओसी पर नापाक हरकतों को अंजाम देता रहता है और इसके अलावा यूक्रेन रूस विवाद के बीच विश्व युद्ध की भी आशंकाएं जताई जा रही हैं। हालांकि भारत का इसमें कोई रोल नहीं है, लेकिन हमारी तीनों सेनाएं लगातार खुद को मजबूत करने में जुटी हुई हैं, जिसमें शनिवार को भारतीय नौसेना को एक बड़ी कामयाबी मिली है। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, भारतीय नौसेना के मुताबिक brahmos missile के उन्नत संस्करण का शनिवार को सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है और इस लंबी दूरी की मिसाइल ने अपने लक्ष्य को सटीक रूप से भेद दिया है। साथ ही फ्रंटलाइन प्लेटफार्मों की युद्ध और मिशन तत्परता का प्रदर्शन भी किया है। और नौसेना ने आगे कहा है कि आईएनएस चेन्नई से जवानों ने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को फायर किया था और इस दौरान उसने जमीन पर स्थित लक्ष्य को पूरी तरह से तबाह कर दिया है। और जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि brahmos missile और आईएनएस चेन्नई दोनों ही भारत में निर्मित हैं और मिसाइल के साथ ही जहाज ने भी अपने हाईटेक उपकरणों का सफल प्रदर्शन किया है। और ये दोनों हथियार आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया प्रयासों में भारतीय नौसेना के योगदान को सुदृढ़ करते हैं। और भारतीय नौसेना ने कहा है कि ये उपलब्धि नौसेना की क्षमता को और मजबूत बनाती है और जब भी जरूरत पड़ी तो पानी के साथ हवा और जमीन पर वो दुश्मन को तबाह कर देंगे। वहीं brahmos missile की गिनती इक्कीसवीं सदी की सबसे खतरनाक मिसाइलों में होती है और ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो तिरालीस सौ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दुश्मन के ठिकानों को भेद सकती है और ये मिसाइल 400 किलोमीटर की रेंज में दुश्मन को निशाना बना सकती है। और नौसेना के युद्धपोत से लेकर भारतीय वायुसेना के सुखोई लड़ाकू विमान तक से इसका सफल परीक्षण किया जा चुका है और इस मिसाइल की सटीकता इसको खास बनाती है और रूस और भारत के संयुक्त प्रोजेक्ट के तौर पर brahmos missile को तैयार किया गया। अब आप लोगों का क्या कहना है स्वदेश निर्मित आईएनएस चेन्नई से brahmos missile के फायर पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।